गूर्णिंंग दोस्तो n आज मैं आपको debit note बताओंगा अभी आपने पीछे एपिसोड में देखा purchase order उसके बाद आपने rejection mode देखा इसमें मैं आपको debit note बताओंगा तो debit note करने के लिए आपको कुछ features activate करने पड़ेंगे उसकी लिए आप F11 F2 में जाकर इसमें आपको यहाँ पर दिखाए दे रहा होगा यूज डेबिट क्रेड़िट नौट और यूज मोड फूर डेबिट नौट तो आप इन ओप्सिनों को यस कर लोगे यहाँ पर और उसके बाद यूज इनवाइश मोड फूर डेबिट नौट इसे यस करने के बाद इसे आप असेप्ट कराऊगे फिर वापिस आप accounting voucher F9 प्रेस करेंगे तो यह आपको यहाँ पर purchase दिखाए देगा बट purchase के अंदर आपको क्या करना है यहाँ पर control F9 प्रेस करना है control F9 तो control F9 करोगे तो देखो यहाँ पर दिखाए दे रहा है debit note और नीचे दिखाए दे रहा है आपको name of item के recording लेकिन हमें यहाँ पर करना है invoice के recording तो control V दबाओगे तो यहाँ पर format change हो जाता है तो यहाँ पर हम reference डालेंगे उस bill का जो आपने order किया था इस तरीके से यहाँ पर buy आ रहा है तो यहाँ पर आएगा party का name जो पैसे ही debit करेगी debit तो जो आपको पिछला episode अगर याद होगा तो उसमें आपने balance देखा होगा current balance में अभी 12000 something था लेकिन जैसे आपने 700 कुछ डाला तो यह current balance कम हो गया टू के अंदर हम क्या करेंगे अल्ट C और यहाँ पर हम एक लेजर बनाएंगे परचेज return परचेज रिटर्न परचेज अकाउंट के अंदर असेप्ट कराओ यहाँ पर name of item मांग रहे हैं तो हम यहाँ पर keyboard देंगे और यह rejection जो आपका tracking number है इसको pick up करेंगे तो यहाँ पर आपको दिखाए दे रहे हैं कि balance अपने आपी उठा रहे है end of list, accept तो इस तरह से आप debit mode बना सकते हो अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी होगी तो like करें, subscribe करें, thank you